अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif, welcome to Raheman Pathan YouTube channel. Friends, हम लोग अल्फ़ाबेट सीरीज़ के जो क्वेश्चन कर रहे हैं कि एग्ज़ाम में अल्फ़ाबेट सीरीज़ से रिलेटेड या अल्फ़ाबेट से रिलेटेड किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, उसमें फ़र्स्ट हमने अल्फ़ाबेट सीरीज़ का नंबरिंग का क्वेश्चन देखे कि आपको नंबर दिए जाएंगे और नंबर के हिसाब से आपको अल्फ़ाबेट क्या करना है, मालूम करना है, और आपको साथ में उसकी डायरेक्शन भी दी जाएंगी कि बाएं से पांचवा, दाएं से छठा, इस तरह के जो सवाल थे हमने ये हमारी प्रीवियस वीडियोस में कर चुके हैं। तो अभी जो अल्फ़ाबेट है उसमें टाइप टू जो है हमारे पास वो क्या है कि जोड़ियाँ तलाश करना, अल्फ़ाबेट की क्या करना, जोड़ियाँ तलाश करना। देखिए इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो महाटेट 2017 में आ चुके हैं। तो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए बहुत से लोगों को डाउट था, कन्फ्यूजन था कि कैसे करना है। तो चलिए आज हम लोग सीखते हैं कि कुछ वर्ड्स आपको दिए जाएंगे, उसमें अल्फ़ाबेट की जोड़ियाँ आपको किस तरह से तलाश करनी है। ओके, तो देखिए यहाँ पर हम डायरेक्टली क्वेश्चन के ज़रिए जाते हैं कि जोड़ियाँ तलाश करना यानी क्या। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, अगर हम देखेंगे तो क्रिएटिव। अब क्रिएटिव क्या है, इस लफ्ज़ में ऐसी कितनी जोड़ियाँ हैं जिनमें से हर एक में उतने ही हुरूफ उनके बीच उस लफ्ज़ में हैं जितने की अंग्रेज़ी हुर्फ़ तहज्जी में हैं। यानी हमको क्या करना है, नंबर्स मालूम करना है, अल्फ़ाबेट के जोड़ियाँ मालूम करनी है कि ये जो आपको वर्ड दिया गया है क्रिएटिव, तो इसमें आपको ऐसी जोड़ियाँ तलाश करनी है कि दो अल्फ़ाबेट के बीच में इस लफ्ज़ में भी उतना ही फ़र्क है, उतना ही डिफरेंस है जितना कि रियल में जो अल्फ़ाबेट है, जो ए बी सी डी है उसमें है। जैसे कि देखिए एग्जाम के ज़रिए आप, एग्जाम्पल के ज़रिए आपको समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पर वर्ड दिया गया है क्रिएटिव, मैं लिख लेती हूँ उसको, C R E A T I V N E, क्या वर्ड है ये, क्रिएटिव वर्ड है। ओके, अब यहाँ पर देखिए हमको, अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो देखिए ये सी और ये ई, सी का नंबर कितना है हम देखेंगे, सी का नंबर है तीन और ई का कितना नंबर है पाँच, यानी इनके बीच में तीन और पाँच के बीच में कितने हुरूफ आते हैं, कितने अल्फ़ाबेट आते हैं। अगर हम ये रियल वाली ए बी सी डी अगर हम देखेंगे रेगुलर सीरीज तो एक आता है, और यहाँ पर भी इसके बीच में एक ही आया आर. ओके, तो ये एक जोड़ी हो गई, यानी यहाँ पर उनका नंबर हमको देखना है कि अगर ये सी और जो ई है इनके बीच में यहाँ पर एक ही अल्फ़ाबेट आया है, उसी तरह से जब रेगुलर सीरीज हम लोग लिखते हैं ए बी सी डी तो उसमें भी सेम उसी तरह से क्या होता है कि अल्फ़ाबेट में वहाँ पर भी एक ही लेटर आता है उनके बीच में, जैसे कि कौन सा आता है वो डी आता है। ओके, इस तरह से। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ए और ये ए और ई अगर आप देखेंगे तो ए का नंबर वन है और ई का नंबर कितना है यहाँ पर? पांचवा। तो इनके बीच में भी देखिए दो, तीन, चार, मतलब तीन ही अल्फ़ाबेट का यहाँ पर भी डिफरेंस बताया गया है। और रेगुलर एबीसीडी में भी इनके बीच में तीन अल्फ़ाबेट आते हैं, कौन कौन से? B, C and D. Okay, ये सेकंड जोड़ी हो गई हमारी। तो इस तरह से आपको क्या करना है, जोड़ियाँ तलाश करनी है। अब यहाँ पर आपको ये दो जोड़ियाँ तो ऑलरेडी मिल गई, अब एक और जोड़ी हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर ये टी है और ये वी है, तो टी और वी के बीच में भी यू आता है। ओके, एक ही अल्फ़ाबेट आता है, यहाँ पर भी एक ही अल्फ़ाबेट है, तो ऐसी कितनी जोड़ियाँ हमको मिल गई? तीन जोड़ियाँ। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन की नंबरिंग करनी है, अल्फ़ाबेट की और नंबरिंग के हिसाब से आपको क्या करना है, आ, उस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो यहाँ पर हमको कितनी जोड़ियाँ मिल गई? तीन जोड़ियाँ मिल गई। तो इसका करेक्ट आंसर होगा थ्री। अगले सवाल को देखते हैं हम लोग। नेसेसरी इस लफ्ज़ में ऐसी कितनी जोड़ियां हैं जिनमें, मतलब सेम सवाल है ये भी कि नेसेसरी जो लफ्ज़ है इसके अंदर हमको जोड़ियां तलाश करनी है कि कितनी अल्फ़ाबेट की कितनी जोड़ियां बन रही है, यानी इस वर्ड में भी उन अल्फ़ाबेट के बीच में उतना ही फासला, उतना ही डिफरेंस है जितना कि रियलिटी में है। ओके, वो अब हमको वैसी जोड़ियां तलाश करनी है। अब यहाँ पर देखिए N E C E S S A R और वाई, तो इस तरह से ये अल्फ़ाबेट यहाँ पर लिखे गए हैं। अब इनके बीच में हमको क्या करना है, जोड़ियाँ तलाश करनी है कि इनके बीच में कितनी जोड़ियाँ हमको मिल रही हैं। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर अल्फ़ाबेट को नंबरिंग दे सकते हैं। पहले आपको नंबरिंग देनी है इनको, जैसे कि एन कितने नंबर पर आता है, फोर्टीन नंबर पर। ओके, ई कितने नंबर पर आता है यहाँ पर, पाँच नंबर पर। सी कितने नंबर पर आता है, तीन नंबर पर। Again E five. Okay, S का नंबर कितना है, नाइनटीन है, तो ये नाइनटीन, ये नाइनटीन। ए का नंबर कितना है, वन है। ओके, आर का नंबर कितना है, एटीन है। ओके, और वाई का नंबर कितना है, वाई का नंबर है ट्वेंटी फाइव, तो ये है ट्वेंटी फाइव। कुछ इस तरह से यहाँ पर हमने नंबरिंग कर ली है। ओके, अब देखिए नंबरिंग करने के बाद आप अगर आप देखेंगे ये एन चौदह है। अब यहाँ से अगर हम जाएंगे तो फोर्टीन और देखिए यहाँ पर हमको आगे की तरफ अगर हम बढ़ रहे हैं तो हमको तीन मतलब पाँच तीन पाँच, ये फोर्टीन से पिछले वाले नंबर है, तो इनके साथ तो जोड़ियाँ नहीं बन सकती। आगे इन दो नंबर को हम देखेंगे कि फोर्टीन और यहाँ पर जो नाइनटीन है इनके बीच में कितना डिफरेंस है। तो देखिए फोर्टीन के बाद ये ई हो गया फिफ्टीन, ये C sixteen, E seventeen, फर्स्ट वाला एस एटीन और ये वाला एस नाइनटीन, यानी यहाँ पर भी उनके बीच में इतना ही डिफरेंस है जितना कि रेगुलर ए बी सी डी में आता है। तो यहाँ पर हम इसकी इस तरह से जोड़ी बना सकते हैं कि चौदह और ये उन्नीस, इनके बीच में हमको डिफरेंस देखना है कि उसी उतने ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस यहाँ पर हमको नज़र आ रहा है क्या। तो फर्स्ट वाले अगर उन्नीस को हम देखेंगे तो अगर हम ई से काउंट करते हैं तो ये पंद्रह, ये सोलह, ये सत्रह, यहाँ पर एटीन आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर नाइनटीन आया। लेकिन अगर उसके बाद हम जाए तो यहाँ पर एटीन और ये नाइनटीन आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि रेगुलर ए बी सी डी के अंदर एन का चौदहवा नंबर है और एस का नाइनटीन नंबर है, बराबर। यानी उनके बीच में उतने ही अल्फ़ाबेट आते हैं जितने कि यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं। ओके, अब उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर ए और वाई की भी हम जोड़ी बना सकते हैं अगर हम उल्टी तरतीब से जाए तो, यानी ए कितना है वन है और वाई कितना है पच्चीस, यानी अगर मैं इस तरह से लिखती हूँ यहाँ पर जेड, ओके वाई और उसके बाद सॉरी वाई जेड, और अगर वापस से हम ए बी सी डी अगर शुरू करते हैं तो ए आता है, बराबर ए बी, यानी अगर रिवर्स में अगर हम जाते हैं तो हमको इनके बीच में एक अल्फ़ाबेट नजर आता है ए और वाई के बीच में कौन सा जेड, यहाँ पर भी इनके बीच में एक ही अल्फ़ाबेट का आपको डिफरेंस नजर आ रहा है। तो इस तरह से यहाँ पर कितनी जोड़ियाँ हो गई, दो जोड़ियाँ हो गई, बराबर। तो इस तरह से आपको क्या करना है, अल्फ़ाबेट को नंबरिंग करनी है। नंबरिंग के जरिए हम क्या कर सकते हैं, अल्फ़ाबेट के बीच में आपको फिर डिफरेंस देखना है कि जैसे यहाँ पर अभी हमने, अगर यहाँ से मैं डायरेक्टली लेती हूँ, ये एन था, देन उसके बाद यहाँ पर एस था, एन का नंबर चौदह था, एस का नंबर नाइनटीन है, बराबर। तो हमको कितने नंबर चाहिए इनके बीच में, पाँच नंबर चाहिए, सॉरी चार नंबर चाहिए हमको यहाँ पर, यानी चार अल्फ़ाबेट चाहिए। तो नेसेसरी में भी अगर हम देखेंगे तो इनके बीच में चार ही आते हैं, कौन से, ई सी ई एस, ये चार आ रहे हैं, उसके बाद ये वाला एस आ रहा है। और अगर रेगुलर वाली ए बी सी डी में जाएंगे तो भी हमको क्या नजर आता है, इनके बीच में चार अल्फ़ाबेट का डिफरेंस हमको दिखाई देता है। तो नंबरिंग करेंगे तो आपको जल्दी से समझ में आता है कि चौदह के बाद उन्नीस आया, यानी चार नंबर का डिफरेंस चाहिए तो आपको फ़ौरन वर्ड में चेक करना है, अल्फ़ाबेट में चेक करना है कि यहाँ पर भी उतना डिफरेंस है क्या नहीं है। ओके, तो इस तरह से इन क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। अगला सवाल देखते हैं हम लोग। अगला सवाल है पैराडाइज। अगला क्वेश्चन क्या है, पैराडाइज। तो देखिए हम यहाँ पर लिखती हूँ इसको P A R A D I S और ई। अब अगर हम इनकी नंबरिंग करते हैं तो इनकी नंबरिंग करने के बाद हमको क्या मिलेगा, पी का कितना नंबर है आपको, आप क्या करिए, आप ईजोटी के जरिए भी नंबरिंग कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको कंसेप्ट बताई हूँ ईजोटी वाला, या फिर आप अल्फ़ाबेट लिखकर भी उनकी नंबरिंग, आप एग्जाम स्टार्ट होने से पहले ही अल्फ़ाबेट लिखिए। आपको टाइम दिया जाता है, रफ पेपर दिया जाता है, जब तक एग्जाम शुरू नहीं होता है तब आप उस पर अल्फ़ा ए बी सी डी सिर्फ लिख कर रख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए क्या है, पी का नंबर कितना है आपको ये देख, देखना है। पी का नंबर है सोलह, ए का नंबर है वन, आर का नंबर कितना है आर का नंबर है एटीन, अगेन वन, डी का नंबर है फोर, आई का नंबर है यहाँ पर एट, एस का कितना नंबर है हमने पीछे ही देखे थे नाइनटीन, और ई का कितना नंबर है यहाँ पर पाँच, ये भी हमने पीछे देख चुके हैं। इस तरह से हमने इसको नंबरिंग कर ली है। ओके, अब नंबरिंग करने के बाद हमको ये देखना है कि देखिए यहाँ पर फर्स्ट सिक्सटीन है, नहीं सिक्सटीन से बड़े वाले आगे कितने नंबर आपको नजर आते हैं, एक एटीन है और एक नाइनटीन है। अब सिक्सटीन के बाद एटीन तक जाने के लिए हमको एक ही नंबर का फ़र्क चाहिए, सेवनटीन का, यानी एक ही अल्फ़ाबेट का फ़र्क चाहिए। तो आप यहाँ चेक करेंगे कि सिक्सटीन और ये एटीन के बीच में कितने अल्फ़ाबेट है, तो यहाँ पर एक ही अल्फ़ाबेट है, बराबर। और अगर रेगुलर सीरीज में अगर आप जाएंगे तो भी पी और आर के बीच में एक ही अल्फ़ाबेट आता है, क्यों, यानी ये बन गई हमारी पहली जोड़ी। नंबरिंग से आसानी से आप पहुंच सकते हैं। ओके, इसके बाद अगर आप देखेंगे सोलह से ये वाला उन्नीस, तो अठारह के बाद उन्नीस आना चाहिए था, यहाँ पर इनके बीच में काफ़ी डिफरेंस, यानी सोलह से उन्नीस के बीच का डिफरेंस कितना होता है, सत्रह, अठारह, उन्नीस, ओनली तीन का, लेकिन यहाँ पर हमको ज़्यादा डिफरेंस नज़र आ रहा है तो ये जोड़ी नहीं बनेगी। ओके, उसके बाद अगली जोड़ी अगर हम देखेंगे यहाँ पर, तो देखिए आप ए का कितना नंबर यहाँ पर वन है, डी का कितना नंबर है चार, एक और चार के बीच में कितने अल्फ़ाबेट चाहिए, कितने नंबर चाहिए, दो नंबर चाहिए, तो यहाँ पर भी दो ही नंबर का डिफरेंस है इनके बीच में, यानी ये एक हमारी जोड़ी बन गई, ये दो जोड़ी हो गई अपनी, बराबर। मैं फिर से लिख देती हूँ। ओके, तो पी से आर तक एक जोड़ी बन गई क्योंकि पी का नंबर सिक्सटीन है, आर का नंबर एटीन है, इनके बीच में हमको एक ही नंबर चाहिए सेवनटीन, यानी एक अल्फ़ाबेट चाहिए, और यहाँ पर भी इनके बीच में एक ही अल्फ़ाबेट आ रहा है, तो ये एक जोड़ी बन गई। उसी तरह से ए और डी का नंबर अगर हम देखें तो ए का नंबर एक है, डी का नंबर यहाँ पर चार गिवन है, ये एक गिवन है, यानी इनके बीच में हमको कितने नंबर चाहिए, दो नंबर चाहिए, टू और थ्री, यानी दो अल्फ़ाबेट चाहिए। तो यहाँ पर भी इनके बीच में दो ही अल्फ़ाबेट है, आर और ए, ये एक जोड़ी बन गई। उसके बाद अगर हम देखेंगे यहाँ पर ये ए से ये ई के बीच में देखेंगे कि ए का नंबर कितना है, एक है, और ई का नंबर कितना है, यहाँ पर हमको पाँच नज़र आ रहा है। ये नौ उन्नीस ये वाले तो हम नहीं ले सकते, काफ़ी फासला है। पाँच को अगर हम काउंट करेंगे तो ए से ई तक पहुँचने के लिए, यानी एक से पाँच तक पहुँचने के लिए कितने अल्फ़ाबेट या कितने नंबर चाहिए हमको, और तीन चाहिए। ओके, तो अब यहाँ पर हम चेक करेंगे कि इनके बीच में तीन नंबर है क्या, तो वन टू एंड इनके बीच में भी तीन नंबर है, यानी दो तीन और चार वाला यहाँ पर अल्फ़ाबेट आना चाहिए, बराबर। तो यहाँ पर भी उतना ही डिफरेंस है जितना कि रेगुलर एबीसीडी में है इनके बीच में। तो नंबरिंग के जरिए आपको आसानी से समझ में आएगा कि यहाँ पर आप अगर नंबरिंग डालती, ये सोलह है, ये अठारह है, सोलह से अठारह तक पहुँचने के लिए कितने नंबर चाहिए, एक नंबर, कौन सा, सेवनटीन। कितने अल्फ़ाबेट है यहाँ पर, एक ही अल्फ़ाबेट है, मतलब ये एक जोड़ी बन गई। उसी तरह से ए से डी तक अगर हम देखेंगे तो ए का नंबर वन है, डी का नंबर फोर है, कितने नंबर का चाहिए ए से डी तक पहुंचने के लिए, दो नंबर, यानी दो अल्फ़ाबेट चाहिए, यहाँ पर भी दो अल्फ़ाबेट है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, नंबरिंग डालनी है, और नंबरिंग के जरिए आप बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से तलाश कर पाएंगे। अगर आप ऐसे ही ए बी सी डी लिख, अगर आप ऐसे ही अल्फाज में तलाश करते बैठेंगे तो आपको पूरी ए बी सी डी का काउंट करना पड़ेगी। पी के बाद क्यू, फिर आर की जोड़ी बनी, ए के बाद क्या आता है, फिर बी सी डी, कितने हो, कितने आए इसके अंदर। तो इस तरह से मतलब यहाँ पर आपको काफ़ी गिनना पड़ेगा। कभी-कभी हमारे ए बी सी डी पढ़ने में गड़बड़ी में गलत हो जाता है, तो आपको क्या करना है, वहाँ पर आपको नंबरिंग डालनी है। नंबरिंग के ज़रिए आपको क्या करना है, उसको फाइंड आउट करना है। ओके, अब अगला वाला देखते हैं हम, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है डोनेट। क्या है आपके सामने, ये डोनेट है। अब ये डोनेट को अगर हम लेते हैं तो देखिए यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, अब इनकी नंबरिंग डालेंगे। ओके, ये डी ओ एन ए टी और अगेन ये ई। तो अब इनके बीच में अगर मैं नंबरिंग डालती हूँ, यहाँ पर डोनेट की, डोनेट को अगर मैं नंबरिंग देती हूँ तो डी कितने नंबर पर आता है, डी आता है चार नंबर पर। ओ कितने नंबर पर आता है, ओ आता है फिफ्टीन नंबर पर। एन कितने नंबर पर आता है, चौदह नंबर पर। ए कितने नंबर पर आता है यहाँ पर, एक नंबर पर। टी कितने नंबर पर आता है यहाँ पर, टी आता है ट्वेंटी पर और ई आता है पाँच पर। अब हमको नंबरिंग के बीच में डिफरेंस देखना है। देखिए चार के बाद फ़ौरन पंद्रह है, नहीं बनती जोड़ी। ओके, चार के बाद अगर अगला देखें तो यहाँ पर चौदह है, ये भी नहीं बन सकती। यहाँ पर अगर देखें तो वन है। ओके, अब ये यहाँ पर भी ये भी नहीं बन रही। अब इसके बाद देखें तो डायरेक्टली ट्वेंटी है और यहाँ पर चार है, यहाँ पर पाँच है, तो ये भी नहीं बन सकती, इधर चार और इधर पाँच है। तो जब सीधी सीरीज में अगर नहीं बन रही है तो आप, हाँ, आपको क्या करना है, उस अल्फ़ाबेट को उल्टी तरतीब में देखना है। यानी अभी यहाँ से अगर हम देखेंगे तो देखिए यहाँ पर हमको एक नज़र आ रहा है, यहाँ पर हमको यहाँ एक है और यहाँ पर चार है। ओके, तो ये एक से चार तक पहुँचने के लिए कितने अल्फ़ाबेट चाहिए, अगर आप ऐसे जाएंगे तो दो अल्फ़ाबेट चाहिए, दो नंबर चाहिए। यहाँ पर भी दो अल्फ़ाबेट दो नंबर है, मतलब ये एक जोड़ी हमारी बन गई। उसी तरह से अगर आप देखेंगे तो ये चौदह और ये पंद्रह दोनों कंसेक्यूटिव नंबर दो बाजू में आ गए हैं, मतलब चौदह और पंद्रह, यानी ये दोनों की जोड़ी अल्फ़ाबेट में है। उल्टी जोड़ी भी आप बना सकते हैं इस तरह से एन और ओ की, यानी एन चौदह नंबर पर आता है, ओ पंद्रह नंबर पर आता है। तो आप उल्टी तरतीब में भी उनको चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर ए और डी के बीच में दो का डिफरेंस है ए बी सी डी के अंदर, और यहाँ पर भी अगर हम देखेंगे तो दो का डिफरेंस हमको नज़र आ रहा है। तो आपको सीधी भी जोड़ी बनाकर देखनी है और उल्टी भी जोड़ी बनाकर आपको देखनी है। तो यहाँ पर ये चौदह और ये पंद्रह एन ओ की भी जोड़ी यहाँ पर उल्टी तरतीब से अगर बनाए तो हम बनती हैं। तो यहाँ पर कितनी जोड़ियाँ हो गई इसकी, दो जोड़ियाँ हो गई, मतलब इसका क्या आंसर आना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा।
अब यहाँ अगला वर्ड है सीक्वेंशियल। अब हमको सीक्वेंशियल के बीच में देखना है तो देखिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ S E Q U E N T, sorry ये टी है, आई ए और एल। अब इनको अगर हम नंबरिंग दे देते हैं तो इनकी नंबरिंग देखिए आप, यहाँ पर एस की नंबरिंग अगर हम करते हैं तो एस का कितना नंबर है 19, ओके, ई का कितना नंबर है 5, क्यू का कितना नंबर है 17, यू का कितना नंबर है 21, ओके, उसके बाद ई है, ई कितने नंबर पर है 5 नंबर पर है, एन कितने नंबर पर है 14 नंबर पर है, आई कितने टी है यहाँ पर, सॉरी टी है 20 नंबर पर, आई कितने नंबर पर है यहाँ पर, आई 9 नंबर पर है, ए कितने नंबर पर है, ए 1 नंबर पर है और एल कितने नंबर पर है यहाँ पर, एल का नंबर है 12। तो इस तरह से हमने अगर इनको नंबरिंग यहाँ पर दे दी है तो अब इनको नंबरिंग देने के बाद हमको देखना है कि इनके बीच में कितने का डिफरेंस है या कैसे वो नंबर है। ओके, क्यू का नंबर कितना है, ये 17 है, ओके, ये 17 है और ये एन जो है ये 14 है। अब यहाँ पर देखिए हमने नंबरिंग दे दिए हैं। अब इसके बाद हम चेक करते हैं इनको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग। ओके, अब देखिए यहाँ पर हमने नंबरिंग दे दिए। अब हमको चेक करना है, हम पहले लेफ्ट से राइट में जाएंगे, बाद में राइट से लेफ्ट में हम इसको क्या करेंगे, क्रॉस चेक करेंगे। ओके, तो अब यहाँ पर देखिए आप अगर देखेंगे तो फर्स्ट यहाँ पर 19 आया है, 19 के बाद उसके आगे वाला नंबर हमको चेक करना है। 19 के बाद 20, 21, 22 इस तरह से कोई नंबर आया है क्या, हमको पहले वो चेक करना है। तो 19 के बाद अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर 21 यू का जो है 21 है वो नज़र आता है, लेकिन 19 के बाद यहाँ पर 21 तक पहुँचने के लिए एक ही नंबर का डिफरेंस चाहिए 20 का, लेकिन यहाँ पर ई और क्यू दो का डिफरेंस आपको दिखाई दे रहा है। ओके, तो यहाँ से इस तरह से ये नहीं बन सकता क्योंकि एक ही का डिफरेंस ये 19 से। अब 19 के बाद आगे के और नंबर देखेंगे तो 20 यहाँ पर नजर आ रहा है, ये काफ़ी लंबा यहाँ पर अगर देखेंगे तो इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा अल्फ़ाबेट है, ये भी जोड़ी नहीं बन सकती। 90 के फ़ौरन बाद 20 चाहिए, ये कैंसिल हो गया। उसके बाद 5 के बाद अगले नंबर देखेंगे, अगर ज़्यादा बढ़े तो यहाँ पर डायरेक्ट 17 आ गया, उसके बाद यहाँ डायरेक्ट 21 आया, यहाँ पर 5 आया, 14, 5 से 14 तक पहुँचने के लिए भी काफ़ी बड़ा फासला है। अब 9 देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर 5 और ये आई जो है 9 है, कितना चाहिए इनके बीच में हमको 5 से 9 तक पहुँचने के लिए, यानी अगर स्टार्टिंग में छोटे नंबर आए तो उसके आगे के जितने बड़े नंबर हैं आपको उससे चेक करना है कि उनके बीच में उतनी जोड़ियाँ हैं क्या। तो 5 से 9 के बीच में कितने का फ़र्क चाहिए आपको, चार का चाहिए। यहाँ पर कितने हैं? One one, two, three, four, five का। ये भी जोड़ी नहीं बन सकती हमारी। यहाँ पर बारह है, पाँच और बारह के बीच में हमको पहुँचने के लिए कितने का डिफरेंस चाहिए? पाँच से बारह के बीच में छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह, यानी छः अल्फ़ाबेट इनके बीच में चाहिए। तो यहाँ पर कितने हैं? One, two, three, four, five, six और सेवन, ये भी जोड़ी कैंसिल हो गई। अब आप क्या करेंगे? अब आप राइट से लेफ़्ट में चेक करेंगे, ओके। अगर आप राइट से लेफ़्ट में चेक करते हैं अगर आप, तो देखिए यहाँ से अगर आप शुरुआत से ही जाएंगे, देखिए यहाँ पर सेवनटीन है और अगर मैं राइट से लेफ्ट में जाती हूँ यहाँ पर नाइनटीन है, मतलब सेवनटीन से बड़ा है नाइनटीन। और इनके बीच में कितने का डिफरेंस है? सेवनटीन और नाइनटीन के बीच में एक का, एटीन का, यानी एटीन नंबर का। यहाँ पर भी एक ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है, मतलब ये एक जोड़ी हमारी बन गई, बराबर। उसी तरह से अगर हम देखेंगे, उसी तरह से अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो एन, देखिए एन कितने नंबर पर है? चौदह। अब यहाँ पर जाती हूँ मैं तो हमको उससे बड़ा नंबर एक तो इक्कीस नज़र आता है, अगर मैं यहाँ रुकती हूँ तो ई पर आकर, यू पर आकर, लेकिन इक्कीस, चौदह से इक्कीस के बीच, मतलब चौदह से इक्कीस तक पहुँचने के लिए सिर्फ एक ही नंबर का फ़र्क नहीं है ना यहाँ पर। तो एक चौदह के बाद अगला बड़ा नंबर क्या है यहाँ पर? सत्रह है। तो सत्रह तक अगर हम पहुँचते हैं यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आपको जोड़ी नजर आएंगी कि एन के बाद क्या आता है, एन के, एन और चौदह तक, सॉरी चौदह और सत्रह तक पहुँचने के लिए कितने नंबर का डिफरेंस है यहाँ पर? दो ही नंबर का डिफरेंस, यानी यहाँ पर हमारी ये दूसरी जोड़ी भी बन जाती है। कौन सी जोड़ी बनती है? एन और क्यू की, क्योंकि रियल वाली जो रेगुलर सीरीज है उसमें भी इनके बीच में दो का डिफरेंस है। यहाँ पर भी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एन का नंबर चौदह और क्यू का नंबर सत्रह है, तो यहाँ पर भी इनके बीच में कितना डिफरेंस है? दो ही नंबर का, यानी पंद्रह और सोलह का डिफरेंस होना चाहिए। तो यहाँ पर भी यू और ई दो ही अल्फ़ाबेट का क्या है यहाँ पर डिफरेंस है। तो ये हमारी दूसरी जोड़ी बन गई। उसके बाद अगर हम देखेंगे एस तक जाएंगे, चौदह के बाद अगर एन से मैं वापस यहाँ से जाती हूँ, इस तरह से अगर जाती हूँ एस तक, ओके, तो यहाँ पर चौदह है एन और एस यहाँ पर नाइनटीन है। कितने का फ़र्क चाहिए इनके बीच में? पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह, यानी चार का फ़र्क चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो वन, टू, थ्री और फोर, यहाँ पर भी चार का ही फ़र्क है, यानी एन और एस की भी क्या बनती है यहाँ पर एक जोड़ी बनती है। ये हो गया हमारा तीसरी जोड़ी। ओके, अब यहाँ पे आगे की तरफ अगर बढ़ेंगे तो यहाँ पर ए देखिए, अगर राइट से लेफ्ट में जाती तो ए देखिए वन नंबर पर है और ई देखिए पाँच नंबर पर है यहाँ पर इस तरह से। तो इनके बीच में भी क्या हो रही है, एक जोड़ी बन रही है, क्योंकि एक और पाँच तक पहुँचने के लिए तीन नंबर चाहिए हमको, तो यहाँ पर भी तीन, वन, टू, थ्री ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है। तो यहाँ पर इस तरह से कुल कितनी जोड़ियाँ हो गई हमारे पास, कुल जोड़ियाँ हो गई हमारे पास यहाँ पर चार। ओके, तो ये हमारे पास आ गई चार जोड़ियाँ।
तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमको यहाँ पर चार जोड़ियाँ नज़र आ गई। ओके, तो ये चार जोड़ियाँ यहाँ पर बन रही हैं। इस तरह से एस और क्यू की जोड़ी बन रही है सत्रह से उन्नीस तक, बराबर। उसके बाद यहाँ पर एस और एन की जोड़ी बन रही है चौदह से उन्नीस तक पहुँचने के लिए उतना ही डिफरेंस है जितना कि रेगुलर एबीसीडी में है। उस तरह से यहाँ पर ए और ई की जोड़ी बन रही है एक से पाँच तक पहुँचने के लिए जितने अल्फ़ाबेट चाहिए उतने ही अल्फ़ाबेट यहाँ पर भी हमको नज़र आ रहे हैं, यानी ए से बीच के बीच में जितने अल्फ़ाबेट आते हैं बी सी एन डी, तो यहाँ पर भी तीन ही अल्फ़ाबेट नज़र आ रहे हैं। उसी तरह से एन से यहाँ पर क्यू तक पहुँचने के लिए भी कितने अल्फ़ाबेट की ज़रूरत है, एन और क्यू के बीच में दो अल्फ़ाबेट, तो यहाँ पर भी दो ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस नज़र आ रहा है। तो इस तरह से अगर आप नंबरिंग करते हैं तो नंबरिंग के ज़रिए आपको बहुत ही जल्दी बहुत ही आसानी से आप डिफरेंस निकाल सकते हैं कि नंबरिंग का डिफरेंस निकालना आसान हो जाता है। ओके, कि सत्रह के बाद अगर अठारह आना चाहिए तो इस अगर इस नंबर में भी सत्रह के बाद फ़ौरन अठारह आ रहा है तो ये जोड़ी बन गई, या सत्रह का एक छोड़ के अगर नाइनटीन आना चाहिए तो यहाँ पर भी सेवनटीन को एक छोड़ के अगर नाइनटीन आ रहा है तो ये एक जोड़ी बन गई। तो आपको दाएँ से बाएँ और बाएँ से दाएँ दोनों भी जानिब से चेक करना है कितनी जोड़ियाँ बन रही हैं। उल्टी और सीधी दोनों सीक्वेंस आपको क्या करनी है, चेक करनी है। जिस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखे कि ए और वाई के बीच में अगर उल्टी सीक्वेंस अगर हम देखें तो हमको वो नज़र आ रही है कि उल्टी सीक्वेंस से अगर हम जाए तो वाई और ए के बीच में जेड का फ़र्क आता है अगर उल्टी सीक्वेंस से हम उसको काउंट करें तो। ओके, तो उम्मीद करती हूँ आपको जो कंसेप्ट समझाई जा रही है कि किस तरह से आपको जोड़ियाँ तलाश करनी है तो वो आपको समझ में आ रहा होगा कि जोड़ियों का मतलब क्या होता है। कि सिर्फ ऐसे अल्फ़ाबेट नहीं तलाश करना जैसे दो बाजू बाजू के, जैसे ए और बी अगर एक साथ में आए तो ये एक जोड़ी बन गई, सी और डी साथ में आए तो ये एक जोड़ी बन गई, डी और ई साथ में आए तो ये, यानी दो अल्फ़ाबेट जो सीरीज़ है या अल्फ़ाबेट्स जो है उनकी जो जोड़ियाँ हैं वो तलाश नहीं करना है। इसका मतलब क्या है कि जो ना जो वर्ड्स आपको दिए जा रहे हैं उनके बीच में जो अल्फ़ाबेट दिए जा रहे हैं उनके बीच में क्या उतना ही डिफरेंस है जितना रेगुलर अल्फ़ाबेट के बीच में है, ये आपको तलाश करके ऐसी जोड़ियाँ तलाश करनी है। देखिए थोड़ा ट्रिकी है ये, रीजनिंग है तो थोड़ा ट्रिकी ही होगा, इतना आसान तो नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको इस तरह से ट्रिक और इस तरह से आपको लॉजिक लगाना है। ओके, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ रहा होगा जो भी आपको समझाया यहाँ पर जा रहा है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को Tait के लिए रीजनिंग के अलावा दूसरे सब्जेक्ट के लिए गाइडेंस चाहिए, आपको सिलेबस देखना है या कोई भी अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप हमारे चैनल FH2 classes पर एक बार विजिट करिए। वहाँ पर आपको हर तरह की Tait से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन उर्दू मीडियम की और इंग्लिश मीडियम के लिए मिल जाएंगी। वहाँ पर आपको कुछ इंग्लिश ग्रामर के लिए, कुछ मैथमेटिकल जो क्वेश्चन है Tait के अंदर उसके सॉल्यूशन, प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्यूशन, ये सारी चीज़ें आपको FH2 classes पर उर्दू और इंग्लिश मीडियम के लिए मिल जाएंगी। एक बार विजिट करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पर। इस तरह से ये अल्फ़ाबेट या ये वर्ड दिया गया है आपको क्लैंगूर। अब इसके अंदर आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको जोड़ियाँ तलाश करनी है। तो देखिए पहले मैं वो लिख लेती हूँ क्या है वो alphabet. C L A N G O U N यहाँ पर है आर. ओके, अब हम इनकी नंबरिंग कर लेंगे। अब इनकी नंबरिंग अगर हम करते हैं तो यहाँ पर सी का कितना नंबर है, तीन नंबर है। ओके, एल का कितना है, ट्वेल्व है। ए का कितना है, वन है। एन कितना है यहाँ पर, फोर्टीन। ओके, जी का जो नंबर है वो सेवन है। ओ का जो नंबर है वो फिफ्टीन है यहाँ पर। यू का नंबर कितना है, ट्वेंटी वन है। ओके, आर का नंबर कितना है, आर का नंबर एटीन है। ओके, अब यहाँ पर हमने ये नंबरिंग कर लिए। इसके बाद अब हम देखेंगे हमको यहाँ पर क्या करना है, कोई जोड़ियाँ बन रही हैं क्या। तो तीन के बाद अगर मैं जाती हूँ तो तीन के बाद मुझे चार कहीं नज़र नहीं आ रहा है, पाँच छः, यहाँ पर मुझे सात नज़र आ रहा है। तीन के बाद मुझे क्या नज़र आ रहा है, उससे बड़ा नंबर जो है वो सेवन है। ओके, तो अब तीन और सेवन के बीच में कितने अल्फ़ाबेट चाहिए, तीन अल्फ़ाबेट चाहिए। तीन तीन और सेवन के बीच में कितने चाहिए, तीन नंबर चाहिए, चार पाँच और छः। तो यहाँ पर भी हमको तीन का डिफरेंस नज़र आ रहा है, मतलब ये बन गई हमारी एक जोड़ी। ओके, अब उसके बाद अगर हम देखेंगे आगे अगर हम बढ़ते जाएंगे तो यहाँ पर देखिए ये बारह और ये चौदह, इन दोनों की एक जोड़ी बन गई, क्योंकि बारह और चौदह तक पहुंचने के लिए एक नंबर का फ़र्क चाहिए, यहाँ पर भी एक ही अल्फ़ाबेट का फ़र्क है, ये बन गई हमारी सेकंड वाली जोड़ी। अब अगर हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो देखिए एन चौदह है, उसके बाद यहाँ पर पंद्रह ओ पर आ रहा है, यानी फ़ौरन उसके बाद नहीं है, तो ये जोड़ी नहीं बनेगी। उसके बाद कितना आ रहा है यू का डायरेक्टली ट्वेंटी वन, तो चौदह ट्वेंटी वन के बीच में भी काफ़ी डिफरेंस है, और यहाँ पर सिर्फ दो ही डिफरेंस है, तो ये भी नहीं बन सकती। अब चौदह के बाद अगली अगला नंबर देखेंगे तो एटीन है। अब चौदह से एटीन पर पहुंचने के लिए कितने नंबर चाहिए, फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन, यानी थ्री चाहिए। तो यहाँ पर भी तो थ्री ही नंबर है, तो ये एक जोड़ी बन गई आपकी। ओके, चौदह और अठारह की एक जोड़ी बन गई, क्योंकि इनके बीच में तीन का ही डिफरेंस है, और यहाँ पर भी वन टू एंड थ्री का डिफरेंस है। तो कितनी जोड़ियाँ हो गई अभी हमारे पास, तीन जोड़ियाँ हो गई। ओके, अब उसके बाद अगर हम और देखेंगे आगे तो देखिए एल और आर की भी एक जोड़ी बनती है, क्योंकि एल बारह है और आर अठारह है, यानी हर हर छोटे नंबर से बड़े नंबर की हमको देखना है जोड़ी बन रही है कि नहीं। अब एल से अगर मैं देखती हूँ तो एल बारह है, उसके बाद बड़ा नंबर कौन सा आ रहा है, एल से बड़ा फिफ्टीन आ रहा है ओ पर। तो बारह से पंद्रह तक पहुंचने के लिए मुझे कितने नंबर चाहिए एल से ओ तक पहुंचने के लिए, यानी बारह से पंद्रह तक थर्टीन एंड फोर्टीन दो ही चाहिए, लेकिन यहाँ पर तीन आ गए, ए एन और जी, तो ये नहीं हो सकता। उसके बाद अगला बारह के बाद बड़ा कौन सा है, ट्वेंटी वन है, तो फिफ्टीन के फ़ौरन बाद यहाँ पे ट्वेंटी वन आ रहा है, तो ये भी तो जोड़ी नहीं बन सकती। अब एल से एटीन तक कैसे पहुँचना है, तो कितने नंबर लगेंगे एल से एटीन तक पहुँचने के लिए या ट्वेल्व से एटीन तक पहुँचने के लिए, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen and seventeen, यानी फाइव नंबर। तो हम देखेंगे यहाँ पर फाइव अल्फ़ाबेट है क्या, one one two three four and five. जी हाँ, यहाँ पर इनके बीच में फाइव अल्फ़ाबेट मौजूद है। तो यहाँ पर ये एल और इसकी आपको आर की भी एक जोड़ी यहाँ पर नजर आएंगी। कितनी जोड़ियाँ हो गई अभी हमारे पास, चार जोड़ियाँ हो गई। ओके, अब एक और जोड़ी हम देख सकते हैं। हाँ, सी और जी की तो जोड़ी बन गई, अब एक जोड़ी और क्या रह गई देखते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर अब सीधी सीरीज तो हमने देख ली, अब उल्टी तरतीब में हमको जाना है। अठारह के, अगर अठारह से मैं आर से स्टार्ट करूँ तो उसके बाद बड़ा नंबर इक्कीस है डायरेक्टली, तो इक्कीस और अठारह के बीच में एक, एक का डिफरेंस नहीं है, नहीं आ सकता। इक्कीस से अगर मैं जाऊँ तो उसके आगे मुझे कोई भी बड़ा नंबर नज़र नहीं आ रहा है। पंद्रह से अगर आगे की तरफ जाती हूँ, मतलब राइट से लेफ्ट में जाती हूँ तो सात है, चौदह है, एक है और बारह और तीन है, ये भी इससे छोटे हैं, नहीं होगा। सात के बाद जाती हूँ तो डायरेक्टली चौदह है, कैंसिल। चौदह से अगर जाऊँगी तो उसके बाद दोनों तीनों भी नंबर छोटे हैं, ये भी जोड़ी नहीं बन सकती। क्यों नहीं बन सकती? क्योंकि आगे का अगर अल्फ़ाबेट की जोड़ी लेना है तो उसके आगे का नंबर आएगा ना वो, बराबर। अब यहाँ पर अगर मैं वन से आगे जाती हूँ ए से, तो बारह तो नहीं बन सकती, ए के बाद नज़दीक वाला नंबर तीन है, यानी एक और तीन के बीच में कितने का डिफरेंस है, एक का। यहाँ पर भी एक ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है, सॉरी, तो यहाँ पर भी एक ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है, तो हमारी एक जोड़ी ये बन गई। ए से सी तक की कितनी जोड़ियाँ हो गई, पांच जोड़ियाँ हो गई। एक बार अच्छे से मैं आपको बता देती हूँ और ओके। तो देखिए यहाँ पर हमने जोड़ियाँ बना ली, इस तरह से जोड़ियाँ बन रही थी। यहाँ पर कौन कौन सी बन रही थी, देखिए सी और ए की जोड़ी बन रही थी। यहाँ पर सी और ए की जोड़ी किस तरह से, ये इस तरह से इनके बीच में एक ही नंबर का डिफरेंस है। तो उल्टी तरतीब से अगर हम जाते हैं ए से सी से सी तक, तो हमको इनके बीच में एक ही डिफरेंस नजर आ रहा है एल का, और रेगुलर सीरीज में भी इनके बीच में एक ही डिफरेंस है बी का, यानी ए बी एंड सी आता है। तो यहाँ पर भी बी की जगह पर एल दे दिया गया, मतलब उतना ही फर्क है जितना कि रेगुलर सीरीज में है। ओके, ये एक जोड़ी हो गई। उसके बाद अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो सी और जी की जोड़ी, तो सी जो है वो तीन नंबर पर है और जी जो है वो सात नंबर पर है, ये तीन और ये सात, तो इनके बीच में तीन और सात के बीच में, यानी सी और जी के बीच में कितने अल्फ़ाबेट हैं, डी ई एन एफ, यानी तीन अल्फ़ाबेट है, यानी इनके बीच में तीन का डिफरेंस है, तीन से सात तक पहुंचने के लिए तीन का डिफरेंस है, बराबर। तो यहाँ पर भी तीन का डिफरेंस हमको नजर आ रहा है, तीन अल्फ़ाबेट का, एल ए और एन का, ये एक जोड़ी बन गई। उसी तरह से अगर हम देखेंगे, हम पहले बाएं से दाएं की जानिब जा रहे हैं पहले, उसके बाद अगर मैं देखूंगी तो एन और आर के बीच में एन का नंबर चौदह है, आर का नंबर अठारह है, यानी रेगुलर सीरीज में इनके बीच में तीन ही अल्फ़ाबेट है। कौन कौन से, ओ पी एन क्यू। यहाँ पर भी हमको तीन अल्फ़ाबेट नजर आ रहे हैं, जी ओ एन यू, तो ये एक जोड़ी बन गई हमारी। अब उल्टी तरतीब से अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर हमको ए और सी की एक जोड़ी नज़र आती है, उल्टी तरतीब में अगर जाएंगे हम तो ये इस तरह से यहाँ पर कितनी जोड़ियाँ नज़र आ रही हैं हमको, पांच जोड़ियाँ बन रही हैं। कौन कौन सी जोड़ी बन रही हैं? पांच। सी और ए की एक जोड़ी बन गई यहाँ पर, एल और एन की एक जोड़ी बन गई, ओके, एन और आर की एक जोड़ी बन गई, ओके। उसके बाद सी और जी की एक जोड़ी बन गई, क्योंकि सी तीन नंबर पर है, जी सात नंबर पर है, तो सी और जी की एक जोड़ी बन गई। कितने हो गए? चार हो गए, ओके। सी ए हो गया, एल एन हो गया, सी जी हो गया, एन आर हो गया और एल आर, एल आर की एक जोड़ी यहाँ पर, ये वाली एल और आर की भी एक जोड़ी हमको यहाँ पर नज़र आ रही है। एल बारह नंबर पर है, आर अठारह नंबर पर, यानी कितने नंबर का फ़र्क है? तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह एंड सत्रह। तो यहाँ पर भी देखिए तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह एंड सत्रह, उतना ही डिफरेंस यहाँ पर भी दिख रहा है। तो इस तरह से नंबरिंग करके आप नंबरों का डिफरेंस देख सकते हैं कि उतने ही नंबर का डिफरेंस यहाँ पर भी नज़र आ रहा है, तो आप डायरेक्टली आपके आंसर तक पहुँच सकते हैं। यहाँ पर इसलिए वक्त लग रहा है क्योंकि मैं आपको समझा रही हूँ। जब आपको ये ट्रिक समझ में आ जाएंगी अच्छे से तो आप इसको फ़ौरन ही क्या करेंगे, सॉल्व कर पाएंगे। ओके, अगला सवाल देखिए यहाँ पर क्या है, अगला वर्ड है S E Q U E T I A N L. कुछ इस तरह से सवाल है। इनकी नंबरिंग हम लोग कर लेते हैं। इनकी नंबरिंग करने के बाद क्या हासिल होता है देखते हैं। अब एस का नंबर कितना है, एस का नंबर हमको कितना मिला, नाइनटीन है एस का नंबर। ई का नंबर कितना है, पाँच है। क्यू का नंबर कितना है यहाँ पर, सेवनटीन है। यू का नंबर कितना है, यू का नंबर ट्वेंटी वन है। ई का नंबर कितना है, ई का नंबर पाँच है। टी का अगर हम नंबर देखेंगे तो टी का नंबर कितना नज़र आ रहा है हमको, यहाँ पर टी का नंबर है ट्वेंटी। आई का कितना नंबर है, आई का नंबर है नाइन, ओके। ए का नंबर है वन और एल का कितना नंबर है, एल का नंबर है यहाँ पर ट्वेल्व। तो इस तरह से हमने क्या किया, इसको नंबरिंग की है। अब इसको नंबरिंग करने के बाद अगर हम देखेंगे तो इनकी कैसे जोड़ियाँ बन सकती हैं हमको वो चेक करना है। ओके, तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने इनकी नंबरिंग कर ली है। अब हम इनको देखेंगे, इनको हमको सॉल्व करना है, इनकी हमको क्या करना है, जोड़ियाँ बनानी है, बराबर। अब इनकी जोड़ियाँ अगर हम बनाते हैं तो कितनी जोड़ियाँ हमको नजर आती है यहाँ पर देखिए। अब देखिए यहाँ पर उन्नीस के बाद जो बड़ा नंबर है वो क्या है, ट्वेंटी वन है। तो उन्नीस और ट्वेंटी वन के बीच में कितने का डिफरेंस है, ओनली ट्वेंटी का। तो इसकी जोड़ी बन सकती है कि नहीं। उन्नीस के बाद अगला नंबर यहाँ पर ट्वेंटी है टी पर, ये भी जोड़ी नहीं बन सकती। उन्नीस वाला मतलब एस की जोड़ी किसी से नहीं बन रही। अब ई के ई को देखेंगे हम, ई से कितने बड़े नंबर है, तो सेवनटीन नहीं बन सकती, ट्वेंटी वन मतलब पाँच और इक्कीस के बीच में ज़्यादा डिफरेंस है। देन अगेन फाइव नहीं बन सकती, देन ट्वेंटी। अब पाँच से ट्वेंटी के बीच में पंद्रह का डिफरेंस है, चौदह पंद्रह का, तो ये भी नहीं बन सकता। अब पाँच और नौ का देखेंगे हम कि ई जो है, ई और यहाँ पर आई है, तो ई और आई के बीच में जोड़ी बनती है क्या? अब पाँच और नौ के बीच में कितने का डिफरेंस चाहिए? चार का, छः सात आठ तीन का ही चाहिए, सॉरी छः सात और आठ, यानी तीन अल्फ़ाबेट चाहिए, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा है तो ये जोड़ी नहीं बनेगी। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर बारह है, बारह और पाँच मतलब इन तक पहुँचने के लिए कितने लगेंगे मुझे? Six seven eight nine ten और इलेवन, यानी सिक्स अल्फ़ाबेट चाहिए। तो हम चेक करेंगे कि यहाँ पर सिक्स अल्फ़ाबेट इनके बीच में है क्या। तो ये देखिए one two three four five और ये सिक्स अल्फ़ाबेट हमको ई और एल के बीच में यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पर ये एक जोड़ी बन गई हमारी, कौन सी जोड़ी बनी यहाँ पर? ई और एल की एक जोड़ी बनती है, ये हो गई हमारी एक जोड़ी। ओके, क्योंकि यहाँ पर पाँच और बारह के बीच में छः अल्फ़ाबेट चाहिए या छः नंबर चाहिए और यहाँ पर भी हमको छः ही मिल रहे हैं, Q U E I T और आई और ए। ओके, ये एक जोड़ी हो गई। उसके बाद अगली जोड़ी अगर हम देखेंगे यहाँ पर आगे की तरफ अगर बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पर क्यू और टी की एक जोड़ी बनती है, ये क्यू और ये यहाँ पर टी ट्वेंटी नंबर पर, यानी सेवनटीन से ट्वेंटी नंबर पर पहुँचने के लिए हमको कितने नंबर चाहिए? एटीन और नाइनटीन, यानी यहाँ पर भी दो ही नंबर है यू और ई, तो ये दूसरी जोड़ी हो गई हमारी। ओके, अब इसके बाद अगर हम देखते हैं तो अगर सीधी सीरीज में तो बाकी की जोड़ियाँ और कोई भी नहीं बन रही है हमारी, क्योंकि अल्फ़ाबेट में कोई सीक्वेंस ही नहीं है। अब हम उल्टी तरफ से जाके देखते हैं, बारह के बाद बड़ा नंबर यहाँ पर बारह से जोड़ी बनाते हैं तो ट्वेंटी नहीं बन सकता, देन उसके बाद डायरेक्टली ट्वेंटी वन है, नहीं बन सकता, सेवनटीन देखेंगे, यानी बारह से सेवनटीन पर पहुंचने के लिए हमको कितने नंबर चाहिए, यानी उल्टा जा रहे हैं अभी हम राइट से लेफ्ट में, तो एल से क्यू यानी बारह से सेवनटीन तक पहुंचने के लिए हमको कितने चाहिए? Thirteen fourteen fifteen sixteen four चाहिए, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा है ए I T E U, पाँच हो रहे हैं, तो ये भी जोड़ी नहीं बन सकती। बारह के बाद नाइनटीन है, बारह से नाइनटीन पर पहुंचने के लिए कितने चाहिए आपको? Thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, यानी छः चाहिए आपको। तो यहाँ पर देखेंगे हम छः है क्या, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ज़्यादा हो रहे हैं यहाँ पर, यानी ई तक अगर जाते हैं तो ज़्यादा हो रहे हैं, ये भी नई जोड़ी बनेगी। अब ए के बाद अगर हम देखेंगे तो ए के बाद नौ काफ़ी बड़ा है, बीस, उसके बाद पाँच। अब यहाँ पर ये वाला ई देखेंगे, ए और ई की जोड़ी बनती है क्या? ए और ई के बीच में मतलब एक और पाँच के बीच में कितने चाहिए? दो तीन चार, तीन ही अल्फ़ाबेट चाहिए, यहाँ पर ज़्यादा है, नहीं बन सकता। तो अब क्या करेंगे हम, इसी तरह से आपको तलाश करना है। तो यहाँ पर एक जोड़ी हमको नज़र आती है, देखिए यहाँ पर सत्रह और उन्नीस की एक जोड़ी आपको नज़र आएंगी यहाँ पर कि इनके बीच में कितने का डिफरेंस है, दो का। यानी आप अल्फ़ाबेट या नंबरों को देखकर ही पहचान जाएंगे। जैसे आप नंबरिंग करेंगे, मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर इतना लेंथी ले रही हूँ, इतना लेंथी आपको नहीं जाना है, अभी मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आपको ऐसे चेक करना है। लेकिन आप डायरेक्टली नंबरिंग देख सकते हैं कि इनके बीच में कितने का डिफरेंस है, आपको वो निकालना है। अगर उतना ही डिफरेंस आपको वहाँ पर नजर आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, वो जोड़ियाँ बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सत्रह और उन्नीस के बीच में एक का ही डिफरेंस है, अठारह का, तो यहाँ पर हमारी ये एक जोड़ी बन गई। तो इस तरह से कितनी जोड़ियाँ बन गई हमारे पास यहाँ पर, तीन जोड़ियाँ बनी। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा।
तो देखिए इस तरह से हमारी जोड़ियाँ बनी थी यहाँ पर। आपको अभी मैं अच्छे से बता दी आ, बता देती हूँ कि इस तरह से ये जोड़ियाँ बन गई थी आपकी नंबरिंग करने के बाद। कैसे कि यहाँ पर 17 और 19 के बीच में एक ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है, 18 एक नंबर का डिफरेंस है, एक ही अल्फ़ाबेट का यहाँ पर डिफरेंस है, ये एक जोड़ी हो गई। ई से अगर हम एल तक जाते हैं तो ये 5 और 12 के बीच में हमको 5 अल्फ़ाबेट चाहिए। किस तरह से देखिए 6 7 8 9 10 11 एंड 12, उतना ही डिफरेंस है यहाँ पर। ये एक जोड़ी बन गई। उसके बाद 17 से 20 पर यानी क्यू से टी तक जाने के लिए 18 19 और ये 20, तो ये एक जोड़ी बन गई। यानी इस तरह से हमारी यहाँ पर कुल कितनी जोड़ियाँ बनी, 3 जोड़ियाँ बनी। इस तरह से आपको इन सवालात को हल करना है। ओके, उम्मीद करती हूँ आपको आ, समझ में आ रहा होगा कि क्या कंसेप्ट आपको यहाँ पर बताई जा रही हैं। आठवां सवाल जो है ये आपका होमवर्क में है, आप इसका स्क्रीनशॉट निकालिए एडोकेटली। इसमें आपको कितनी जोड़ियाँ नज़र आती हैं, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं, दोनों जानिब आपको जाना है और आपको जोड़ियाँ तलाश करनी है कि कितनी जोड़ियाँ आपको नज़र आती है और मुझे कमेंट करके आप बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आंसर ज़रूर बताऊंगी। ओके, आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो होंगी हमारी उसमें मैं आपको इसको सॉल्व करके ज़रूर बताऊंगी। तो पहले आप इसका निकालिए कि आपका आंसर इसका कितना आता है और मुझे कमेंट करके बताइए। ओके, अब ये तो अब यहाँ पर देखिए क्रिएटिव, ये वाला अगला सवाल है हमारा, क्या है creative, C R E A T I V N E, ये हमारा क्रिएटिव यहाँ पर एक वर्ड बन गया कि इसके बीच में हमको कितने जोड़ियाँ नज़र आती हैं आपको वो तलाश करना है। तो देखिए अब मैं डायरेक्टली जोड़ी बना रही हूँ, यहाँ पर हम लोगों ने नंबरिंग के जरिए सीख लिया कि किस तरह से बनानी है। अब डायरेक्टली मैं यहाँ पर क्या करूँगी, आपको जोड़ियाँ बनाकर बता दूंगी कि किस तरह से बन रही है। देखिए सी और ई की एक जोड़ी बनेगी यहाँ पर, क्योंकि सी और ई के बीच में एक अल्फ़ाबेट आता है डी का, यहाँ पर भी एक ही अल्फ़ाबेट आ रहा है आर. ओके, उसके बाद अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर ए और ई की एक जोड़ी बनती है। ए और ई के बीच में कितने अल्फ़ाबेट आते हैं, बी सी डी, तीन अल्फ़ाबेट आते हैं। यहाँ पर भी हमको तीन ही अल्फ़ाबेट नजर आ रहे हैं, बी सी एन डी। उसके बाद ये हो गया। उसके बाद हमारी टी और वी की एक जोड़ी बनेगी। टी और वी के बीच में कितना डिफरेंस है, एक ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है यू का, यानी यहाँ पर एक ही डिफरेंस आपको नजर आएगा, आई का डिफरेंस नजर आ रहा है। तो अब इनको नंबरिंग के जरिए देखिए कैसे करेंगे। अगर सी का नंबर कितना है यहाँ पर 3 है, ई का नंबर कितना है 5 है। देखिए 3 और 5 के बीच में कितना डिफरेंस है, एक, एक नंबर का डिफरेंस है 4 का। तो यहाँ पर भी एक ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस नजर आ रहा है। तो इस नंबरिंग के जरिए इस तरह से आप पहुंच सकते हैं। अल्फ़ाबेट के जरिए डायरेक्टली करेंगे तो आपको अल्फ़ाबेट क्या करने होंगे, रीड करने होंगे पूरे। तो नंबरिंग से आसान पड़ता है, नंबरिंग का डिफरेंस निकालना आसान होता है। तो नंबरिंग के जरिए ही आप क्या करिए, इस तरह के सवालात को हल करिए। अब ए का नंबर कितना है, 1 है, ई का नंबर कितना है, 5 है।
तो कितने कितने नंबरिंग का फ़र्क है यहाँ पर? दो, तीन, चार, तीन नंबरिंग का, तीन अल्फ़ाबेट का फ़र्क है यहाँ पर, टी, आई और वी. ओके, उसके बाद टी का नंबर कितना है? टी का नंबर है बीस और वी का नंबर है बाईस, यानी यहाँ पर टी जो है ये बीस है और ये कितना है? बाईस है। कितने का फ़र्क है इनके बीच में? इक्कीस, यानी एक नंबर का। कितने का फ़र्क नजर आ रहा है यहाँ पर इस वर्ड में आपको? कितने अल्फ़ाबेट का? एक ही अल्फ़ाबेट का, आई का। तो इस तरह से यहाँ पर कितनी जोड़ियाँ बन गई हमारी? तीन जोड़ियाँ बन गई। तो इस तरह से ये सवाल आपको सॉल्व करना है कि कौन कौन से अल्फ़ाबेट है? P, R, I, S, O N, N. अब यहाँ पर भी मैं डायरेक्टली आपको जोड़ियाँ बता देती हूँ कि किस तरह से डायरेक्टली यहाँ पर हमारी जोड़ियाँ कौन कौन सी तैयार होती हैं। तो देखिए यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए कौन कौन सी जोड़ियाँ हमको नज़र आ रही हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ओ और एन की एक जोड़ी नज़र आती है, बराबर, यानी उल्टी जोड़ी, सीधी यहाँ पर कोई भी नहीं बन रही है। एन से ओ तक के बीच में एक का ही मतलब कोई डिफरेंस नहीं है, डायरेक्टली एडजेसेंट अल्फ़ाबेट है तो ओ और एन। ओके, यहाँ पर इनकी एक जोड़ी बन गई। उसी तरह से अगर आप उल्टा देखेंगे ओ से आर तक, ओ से आर तक कितने का डिफरेंस है? दो का, पी एन क्यू का। यहाँ पर भी दो ही अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है, पी एन क्यू का। तो इस तरह से डायरेक्ट आप करेंगे या तो फिर नंबरिंग के जरिए अगर आपको करना है, देखिए तो आर का कितना नंबर है? एटीन, नंबरिंग से आसान पड़ता है। ओ का कितना नंबर है यहाँ पर? पंद्रह, और एन का कितना नंबर है? चौदह। तो देखिए आपको फौरन समझ में आ जाएगा कि यहाँ तो चौदह पंद्रह की एक जोड़ी बन रही है, चाहे वो उल्टी हो चाहे वो सीधी हो, आप बना सकते हैं। ओके, तो चौदह पंद्रह की एक जोड़ी बन गई, मतलब दोनों के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर भी दोनों के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है। उसी तरह से यहाँ पर पंद्रह और अठारह के बीच में अगर हम देखेंगे तो कितने आने चाहिए? सोलह सत्रह, यानी यहाँ पर सोलह यहाँ पर सत्रह, तो यहाँ पर भी तो दो ही आए हैं ना, एस और आई। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इनकी जोड़ियाँ बना सकते हैं। ओके, तो नंबरिंग के ज़रिए आसान पड़ता है, नंबर नंबरों का कंपेयर करना, नंबरों के बीच में डिफरेंस निकालना आसान होता है। इसलिए आप क्या करिए, अल्फ़ाबेट को नंबर दीजिए और नंबर के बाद आप देखिए उनके बीच में जो डिफरेंस नज़र आ रहा है, क्या वो अल्फ़ाबेट में जितना डिफरेंस है रियलिटी में भी उतना ही डिफरेंस उनके बीच में मतलब आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर जो नंबरिंग हम डाल रहे हैं वो हम जो रेगुलर सीरीज़ के नंबरिंग है वो डाल रहे हैं। तो यहाँ पर भी अगर उनके बीच में उतना ही डिफरेंस है तो रेगुलर सीरीज़ में भी उतना ही डिफरेंस है उनके बीच में, बराबर। तो नंबरिंग के ज़रिए बहुत ही आसानी से बहुत ही कम वक्त में आप आपके आंसर तक पहुँच सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो आज की वीडियो है ये आपको समझ आ गई होंगी, पसंद आई होंगी। जो भी अगर कन्फ्यूजन है, नहीं समझ में आ रहा है तो एक दो क्वेश्चन अगली वीडियो में और मैं समझा दूंगी आपको। तब तक के लिए आप क्या करिए, होमवर्क के लिए कुछ क्वेश्चन लीजिए।
ये जो ट्वेल्व और थर्टीन वाला जो क्वेश्चन आपको नज़र आ रहा है बिहाइंड और प्रिंस का, ये आपको क्या है, आपका होमवर्क है। आपको इसको मुझे सॉल्व करके कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर आपका कितना आ रहा है। और और एक बात, अगर आपको दूसरे सब्जेक्ट्स के लिए Tait के लिए अगर गाइडेंस चाहिए तो एक बार एफ एच टू क्लासेस को विजिट ज़रूर करिए। एफ एच टू क्लासेस आप विजिट करिए, देखिए अगर आपको वीडियोस अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों तक भी शेयर ज़रूर कीजिए। आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ज़्यादा फास्ट हो रहा है, आप लोगों के समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आप ये भी कमेंट कर सकते हैं, आपके सजेशन पर हम लोग ज़रूर अमल करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।